नमस्कार दोस्तों, Prelim Booster News Discussion में स्वागत है आपका। शुरुआत करते हैं इंपॉर्टेंट the Hindu news से। फ्रंट पेज पे एक न्यूज़ है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि राइट टू प्राइवेसी जो है वो एब्सोल्यूट राइट नहीं है, काफ़ी एमोर्फस है। एमोर्फस वो चीज़ होती है जिसे डिफाइन नहीं किया जा सकता। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि देखिए, अगर आप राइट टू प्राइवेसी इंप्लीमेंट करोगे तो इसके दायरे में तो बाकी राइट्स भी आ जाएंगे जो कॉन्स्टिट्यूशन में नागरिकों को, सिटीजन्स को दिए गए हैं, यानी ये तो पेंडोरा ऑफ बॉक्स है, तो इससे तो काफ़ी नुक्स-, फायदे की बजाय नुकसान हो जाएगा, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने कहा। यहाँ पे देखिए, एमोर्फस का मतलब यह है कि इसे डिफाइन नहीं किया जा सकता, पहले इसे डिफाइन करना पड़ेगा तभी इस पर सुनवाई हो सकती है। और सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में पूरे अधिकार हैं कि अगर वो कोई चीज़ इंप्लीमेंट करने चाहती है तो उसके आड़े में राइट टू प्राइवेसी नहीं आ सकता। सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में पूरी आज़ादी है कि कोई वो चीज़ इंप्लीमेंट कर सकते हैं और राइट टू प्राइवेसी बिल्कुल एब्सोल्यूट नहीं है। तो पूरा डिसीजन तो आगे आएगा, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने वर्बली कहा सुनवाई के दौरान में। अगला है मानव सुरक्षा कानून। पार्लियामेंट में काफी बहस हो रही है मॉब लिंचिंग के ऊपर में। सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा कि जो मॉब लिंचिंग यानी ये एक लैंड ऑर्डर प्रॉब्लम है और जो कि स्टेट के दायरे में आती है, स्टेट गवर्नमेंट्स इस पे एक्शन ले सकते हैं क्योंकि लैंड ऑर्डर जो, लैंड ऑर्डर जो होती है, पुलिस जो होती है वो स्टेट लिस्ट में आती है। जबकि ओपोजिशन पार्टीज कह रही हैं कि गवर्नमेंट को कोई ना कोई कानून बनाना चाहिए मॉब लिंचिंग के ऊपर में। फिर बाद में अब जो अपोजिशन पार्टीज है उन्होंने यह भी कहा कि देखिए, अगर गवर्नमेंट कानून नहीं लेके आती है, क्योंकि वो बार-बार गवर्नमेंट को कह रहे हैं कि आप कानून लेके आइए, कोई पार्लियामेंट में कोई प्रपोजल रखिए, अगर गवर्नमेंट कानून नहीं लेके आती है तो एक प्राइवेट मेंबर बिल पेश किया गया जाएगा। तो थोड़ा सा इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं, कौन सा गवर्नमेंट द्वारा प्रपोज्ड बिल होता है और कौन सा प्राइवेट बिल होता है। पब्लिक जो बिल होता है वो एक मिनिस्टर के द्वारा इंट्रोड्यूस किया जाता है। ये कंडीशन है कि सिर्फ मिनिस्टर ही इंट्रोड्यूस कर सकते हैं पब्लिक बिल को, और सात दिनों का नोटिस आवश्यक होता है। और लेकिन प्राइवेट बिल के लिए कम से कम एक महीने का नोटिस होता है, तीस दिनों का नोटिस कम से कम आवश्यक होता है। और ये बिल जो है बाकी मेंबर्स यानी जो सत्ता दल के अलावा कोई भी एमपी से पेश कर सकता है, मिनिस्टर के अलावा, चाहे वो सत्ताधारी दल हो या फिर ओपोजिशन का दल हो, समझ गए। प्राइवेट बिल कोई भी एमपी प्रपोज कर सकता है, जबकि पब्लिक बिल सिर्फ मिनिस्टर के द्वारा प्रपोज किया जाता है। डिफरेंस सात दिन और तीस दिन, दोनों बातें याद रखिएगा। आगे है national crime records bureau. Central government ने इस चर्चा पे करते हुए यह भी कहा कि जो नेशनल क्राइम बोर्ड ब्यूरो है वो किसी भी क्राइम के बीच में डिफ्रेंशिएट नहीं करती। तो इस बॉडी के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं हम। ये गवर्नमेंट एजेंसी है और जो कि डेटा इकट्ठा करती है। काफ़ी बार आपने देखा भी होगा कि न्यूज़पेपर्स में इस तरह की खबरें छपती हैं कि मर्डर्स इतने हुए, चोरियां इतनी हुई, एक साल का डेटा होता है पर्टिकुलर जगह से रिलेटेड। तो इस तरह की जो बॉडी वो डेटा इकट्ठा करती है उस बॉडी को कहते हैं नेशनल क्राइम्स रिकॉर्ड ब्यूरो। तो इससे क्या होता है कि पुलिस एक लिंकेज इंस्टॉलिश कर देती है, एक पैटर्न इंस्टॉलिश कर लेती है कि कितने क्राइम्स हैं वो बढ़ रहे हैं, नए तरह के क्राइम्स कौन से हो रहे हैं, तो उसी हिसाब से पुलिस को इंपावर किया जा सकता है। उन्नीस सौ छियासी में इस बॉडी को सेटअप किया गया था। सारी जो इन्फॉर्मेशन होती है क्राइम से रिलेटेड वो इस बॉडी के पास में होती है और इन्वेस्टिगेटर्स को हेल्प करती है परपिट्रेटर्स को जस्टिस दिलाने में। मतलब जस्टिस दोनों तरह का, अगर किसी ने क्राइम किया है तो उसको सजा मिलेगी, इस चीज़ को भी जस्टिस ही कहते हैं, और विक्टिम्स को सजा मिलेगी जिसने उसके खिलाफ में गलत किया उसको भी जस्टिस कहते हैं।
अगला आर्टिकल जीरो आवर से रिलेटेड है। जीरो आवर के दौरान में मुलायम सिंह यादव ने दावा किया कि चाइना हमारा नंबर वन एनिमी है और हमारे खिलाफ में न्यूक्लियर अटैक को प्लान कर रहा है। तो न्यूज़ तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन जीरो आवर इंपॉर्टेंट है प्रीलिम के दृष्टिकोण से। इसे रूल्स ऑफ प्रोसीजर में मेंशन नहीं किया गया है, ये एक इंडियन इनोवेशन है, इनफॉर्मल डिवाइस है। इस जीरो आवर के दौरान में 12 बजे जो होता है, कोई भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट अपने आवाज को उठा सकता है, कोई भी क्वेश्चन रेज कर सकता है। तो टाइम गैप यानी क्वेश्चन आवर और जो मेन एजेंडा के बीच में जो टाइम होता है उसको कहते हैं जीरो आवर। तो याद रखिएगा जीरो आवर काफी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में है पैक रिबेलियन। पैक रिबेलियन को 200 साल पूरे हो गए हैं। 1817 में हुई थी ये पैक रिबेलियन। उड़ीसा कैबिनेट ने एक डिसीजन पास किया और कहा कि अभी देखिए हमारा जो फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस है वो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को माना जाता है। और उड़ीसा गवर्नमेंट ने कहा, उड़ीसा कैबिनेट ने कहा कि सरकार को इस प्रकार से डिसीजन लेना चाहिए, सेंट्रल गवर्नमेंट से अनुरोध किया कि आप 1817 की जो पैक रिबेलियन हो उसको आप फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस का दर्जा दें। समझ गए? पैक रिबेलियन देख लेते हैं किस किस के बीच में हुई थी। पैक रिबेलियन को पैक विद्रोह भी कहा जाता है। ये एक आर्म्ड रिबेलियन थी, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ में हुई थी 1817 के अंदर में। तब लीडर थे इसके बख्शी जगबंधु और लॉर्ड जगन्नाथ को एक पूरे ओडिया यूनिटी के सिग्निफाई करके दिखाया गया था, यूनिफिकेशन की तरह दिखाया गया था। और धीरे धीरे पूरे उड़ीसा में यह जो रिबेलियन थी वो फैल गई थी। यहाँ पे देखिए बख्शी जगबंधु लीडर थे और ये हुई थी कोरधा में, उड़ीसा में। जगह का नाम है कोरधा। थोड़ी और इंफॉर्मेशन ले लेते हैं। ब्रिटिशर्स जब आए थे तो उन्होंने रेवेन्यू रिलेटेड काफ़ी सारी जो एक्टिविटीज़ थी वो इंप्लीमेंट करी, जिससे काफ़ी नुकसान पहुंचा लोकल जो पीजेंट्स थे उनको। और इसके खिलाफ में धीरे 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 असंतोष पैदा हुआ और बाद में जो मिलिट्री चीफ थे, खुर्दा के जो किंग थे, उन्होंने अपनी आर्मी को समेटा और रिबेलियन कर दिया ब्रिटिशर्स के खिलाफ में। लीडर थे Bakshi Jagabandhu Bidyadhar. First war of independence का दर्जा दिया जाए पैक रिबेलियन को, तो इंपॉर्टेंट है ये पैक रिबेलियन यूपीएससी के द्वारा पूछा जा सकता है, याद रखिएगा। National company law appellate tribunal, context यह है कि national company law appellate tribunal जो है उन्होंने जो भूषण स्टील से रिलेटेड जो इश्यू था इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोर्ट का, उस पर अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है। तो national company law appellate tribunal के बारे में थोड़ा सा हम जान लेते हैं। ये एक कैसी जुडिशियल बॉडी है और ये कंपनी, कंपनी से रिलेटेड जो भी मामले होते हैं उनको एडजुडिकेट करती है। इसे इस्टेब्लिश किया गया था कंपनी एक्ट 2013 के अंदर में और 1 जून 2016 को कंस्टिट्यूट किया गया था। यानी कहने का मतलब है इसे इस्टेब्लिश तो किया गया, कौन से एक्ट के अंदर में आती है, उस एक्ट का नाम है कंपनी एक्ट 2013 और तारीख का नाम है 1 जून 2016। अब यूपीएससी आजकल, आजकल इस तरह के क्वेश्चन भी पूछती है कि it was established in nineties और 2011, इस प्रकार से बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन भी पूछने लगती है। जैसे एक पूछा था ट्रेड फैसिलिटेशन एग्रीमेंट के बारे में पूछा था, क्या इंडिया ने वो 2015 में किया था या 16 में किया था। तो थोड़े थोड़े फैक्ट्स हमें याद रखने चाहिए। और एनसीएलएटी यानी national company law appellate tribunal जो है 11 ब्रांचेज, ब्रांचेज हैं इसकी, दो न्यू दिल्ली में है, बाकी कई सारी सिटीज़ में है, इलाहाबाद, बेंगलुरु, चंडीगढ़, अहमदाबाद, चेन्नई। तो ये तो याद रखने की आवश्यकता इतनी है नहीं। हाल फिलहाल में बेंगलोर में भी जो एनसीएलएटी की जो एक ब्रांच है वो उन-, उसने फंक्शन करना स्टार्ट कर दिया।
पीआईबी की डिस्कशन अब हम कर लेते हैं। आर्टिकल नंबर 75 से रिलेटेड है। वेंकैया नायडू जो मिनिस्टर थे हमारे अर्बन डेवलपमेंट मिनिस्टर थे, उन्होंने इस्तीफा दे दिया। अब वो वाइस प्रेसिडेंट की पोस्ट के लिए इलेक्शन लड़ रहे हैं। तो थोड़े बेसिक्स हैं प्रीलिम से रिलेटेड, वो हम जान लेते हैं। मिनिस्टर इंडिविजुअली रिस्पॉन्सिबल होता है प्रेसिडेंट के, और वैसे रियलिटी में तो पीएम के होता है, लेकिन जो नाम के लिए जो कागजों में चीज चलती है वो प्रेसिडेंट के इंडिविजुअली रिस्पॉन्सिबल होता है कोई भी मिनिस्टर। और मिनिस्टर तब तक ऑफिस रखेगा, ऑफिस में रहेगा तब तक प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट है। और प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट कब उठ जाएगी? जब प्रधानमंत्री प्रेसिडेंट को कहेंगे कि इस, अ, पर्टिकुलर स्पेसिफिक मिनिस्टर को आप सस्पेंड कर दीजिए, तो इसका मतलब ये है कि जो प्रेसिडेंट की प्लेजर है वो खत्म हो गई है। मिनिस्टर जो अपना इस्तीफा देता है वो पीएम को देता है और पीएम प्रेसिडेंट को फॉरवर्ड कर देते हैं। और प्रेसिडेंट किसी पर्टिकुलर स्पेसिफिक मिनिस्टर को रिमूव कर सकते हैं प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस पे। तो ये बेसिक फैक्ट्स हैं, उसके अलावा थोड़ी और भी हैं। आर्टिकल नंबर 75 वन क्या कहता है? पीएम को तो देखिए प्रेसिडेंट अपॉइंट करेंगे, वो रूल्स है, जिस जब इलेक्शंस होते हैं तो कौन सी पार्टी की मेजोरिटी आई है, या फिर स-, अगर किसी पार्टी की मेजोरिटी नहीं आई है तो सबसे ज़्यादा सीट्स कैसे किसकी आई हैं, तो उसी बेस पे किसी पर्सन को प्रा-, प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट करता है प्रेसिडेंट। लेकिन उसके बाद में जो मिनिस्टर्स जो अपॉइंट होते हैं वो प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस पे होते हैं प्रेसिडेंट के द्वारा, ये याद रखिएगा। यानी प्रेसिडेंट के पास में अगर इनडायरेक्टली रूप से कहें तो प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट करने की पावर तो है, चॉइस तो है, चॉइस नाम के लिए, वैसे एक्चुअल में कन्वेंशन पे ही सारा कुछ चलता है, ऐसे नहीं है कि प्राइम प्रेसिडेंट जो है अपनी मर्जी से किसी भी अपॉइंट कर देंगे, रूल्स उन्हें फॉलो करने पड़ते हैं। लेकिन अब देखिए मिनिस्टर्स के मामले में तो जो प्राइम मिनिस्टर कहेंगे उन्हीं को, अ, मिनिस्टर नियुक्त करना पड़ेगा प्रेसिडेंट को, यानी प्राइम मिनिस्टर नाम देंगे और नियुक्त करेंगे प्रेसिडेंट। और उसके बाद में क्या है, यानी देखिए ज्यादा कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है। कहने का मतलब क्या है, सिंपल सा फंडा है, कागजों में नाम चलता है सारा कुछ प्रेसिडेंट के नाम पे, लेकिन काम करते हैं असल में प्राइम मिनिस्टर। ये सीधी बात है, इससे सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाते हैं। और एक जो मिनिस्टर जो मेंबर नहीं है किसी भी हाउस का, उसको छह महीने के अंदर अंदर में, उनको छह महीने के अंदर अंदर में इलेक्शन लड़ना पड़ता है, चाहे राज्यसभा से या लोकसभा में। अगर छह महीने के अंदर अंदर में वो उनको हाउस के अंदर में कोई सीट नहीं मिलती है, वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट नहीं बनते हैं, तो उनको इस्तीफा देना पड़ेगा मिनिस्टर की पोस्ट से। और मिनिस्टर कितने बन सकते हैं, देखिए पहले तो कुछ लिमिट नहीं थी ऐसे, काफी सारे मिनिस्टर्स बन सकते थे, लेकिन बाद में नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट आई 2003 के अंदर में, अब नंबर ऑफ मिनिस्टर्स हैं उस पर रोक लगा दी गई है, इंक्लूडिंग प्राइम मिनिस्टर एंड दूसरे जो मिनिस्टर्स हैं टोटल सिर्फ पन-, अब जो लिमिट है वो है 15% of total strength of both the houses, यानी लोकसभा प्लस में राज्यसभा। इस लिमिट के बाद में मिनिस्टर्स नहीं बन सकते। तो नंबर्स डिसाइड किया गया था 2003 में, जो इक्यानवीं अमेंडमेंट है उसके बाद में लिमिट कर दिया गया है कितने मिनिस्टर्स किसी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में हो सकते हैं। सैलरी कौन डिसाइड करता है? सैलरी पार्लियामेंट के द्वारा डिसाइड की जाती है टाइम टू टाइम। उसके बाद में क्या है, article number 75 3, council of ministers जो है वो कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल होंगे लोकसभा के। एक बात याद रखिएगा, यहाँ पे थोड़ी ट्रिक है, पार्लियामेंट के कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल नहीं होते काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, सिर्फ लोकसभा के रिस्पॉन्सिबल होते हैं। ये क्वेश्चन यूपीएससी ने 2003 में पूछा था प्रीलिम के, कि को-, जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं क्या वो कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल होते हैं पार्लियामेंट के? नहीं, सिर्फ लोकसभा के।
तो ये थोड़े छोटे छोटे फैक्ट्स हैं, आप जरूर याद रखिएगा। अगला जो आर्टिकल है वो है ट्रेडिशनल नॉलेज डिजिटल लाइब्रेरी। देखिए हमारे एंशिएंट टाइम में काफ़ी सारी किताबें लिखी गई थी मेडिसिन के ऊपर में। तो ये फॉरेनर क्या करते हैं, ब्रिटिशर्स या फिर दूसरे जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं उनके साइंटिस्ट क्या करते हैं कि हमारी जो ट्रेडिशनल नॉलेज है उसको चुरा के वो पेटेंट रजिस्टर करवा लेते हैं। तो इसके लिए अब सरकार ने क्या पहले पहले डिसाइड की गई थी, पहले बनाई गई थी ये ट्रेडिशनल नॉलेज डिजिटल लाइब्रेरी। लेकिन एक दिक्कत थी इस ट्रेडिशनल नॉलेज डिजिटल लाइब्रेरी में, जो बुक्स थी वो सभी लैंग्वेजेस में नहीं थी। यानी अब देखिए इसे बाकी सभी लैंग्वेजेस में बनाया जा रहा है, जैसे English, French, German, Spanish, Japanese. इससे क्या होगा, इससे उनको पता लग जाएगा कि, कि और बाकी जो पेटेंट अथॉरिटीज हैं उनको पता लग जाएगा कि ये जो सारी नॉलेज है वो इंडिया से बिलोंग करती है। जो बाहर के साइंटिस्ट है, डेवलप्ड कंट्रीज के साइंटिस्ट है, इन चीज़ों पे, इस नॉलेज पे अपना जो आईपीआर है, पेटेंट है, वो रजिस्टर नहीं करवा सकते। तो इसलिए है ये digital knowledge, sorry traditional knowledge digital library, याद रखिएगा, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। अगला article national board for promotion and development of yoga and naturopathy से रिलेटेड है। ये जो बोर्ड है उसका गठन सरकार ने किया है, मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के अंदर में ये आता है। ये योगा से रिलेटेड सभी करिकुलम को उसको रेगुलेट करेगा, किस प्रकार का करिकुलम होगा, जहां कोर्सेज कर रहा है, उन सब चीजों के लिए यह बोर्ड बनाया गया है। अभी 21 जून को international day of yoga celebrate किया गया था सभी स्टेट्स में, इवन यूएन के काफ़ी सारे कंट्रीज के, और इसे कॉलेजेस में, स्कूल्स में, तो काइंड ऑफ योगा को प्रमोट करने के लिए, रेगुलेट करने के लिए, करिकुलम डिसाइड करने के लिए ये बोर्ड है। नाम है national board for promotion and development of yoga and naturopathy. सरकार ने एक और स्कीम भी चलाई थी कि योगा से रिलेटेड जो प्रोफेशनल्स हैं अपने आप को वॉलंटरी सर्टिफाई कर सकते हैं। क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया और जो मिनिस्ट्री ऑफ आयुष है, दोनों मिलकर स्टैंडर्ड्स डिसाइड करेंगे, जिसके बेस पे जो एमेच्योर जो प्रोफेशनल्स हैं अपने आप को सर्टिफाई करेंगे। तो क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया के बारे में भी थोड़ा सा जान लेते हैं, इस पर क्वेश्चन भी आया था यूपीएससी में। क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया को सेटअप किया गया था उन्नीस सौ सत्तानवे में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, और जो इंडिया के जो इंडस्ट्री के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनके द्वारा। कौन कौन से रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, जैसे associated chambers of commerce and industry of India, या फिर मान लीजिए कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री, या फिर federation of India chambers of commerce and industry. तो कहने का मतलब यह है कि सिर्फ इंडिया द्वारा बनाई गई अथॉरिटी नहीं है ये, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और जो इंडियन इंडस्ट्री के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं दोनों ने मिलकर बनाई है क्वालिटी को, स्टैंडर्ड्स को मेंटेन करने के लिए। क्वालिटी के स्टैंडर्ड्स के पैरामीटर्स को डिसाइड करने के लिए इस बॉडी का निर्माण किया गया है। मिनिस्ट्री कौन सी नोडल मिनिस्ट्री है? क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया के लिए जो नोडल मिनिस्ट्री है वो है department of industrial policy and promotion, जो कि ministry of commerce and industry के अंदर में आता है। हेडक्वार्टर कहाँ है क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया का? हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली के अंदर में। अगला article national agro forestry and bamboo mission से रिलेटेड है। पहले इस मिशन का नाम था नेशनल बम्बू मिशन, अब इसका नाम बदल के national agro forestry and bamboo mission रख दिया गया है। ये देखिए, ये वैसे तो आता है mission for integrated development of horticulture के अंदर में। यहां पे देखिए, इस स्कीम के अंदर में आता है mission for integrated development of horticulture, यानी जो ये मिशन है national agro forestry and bamboo mission, अब ये सब मिशन है mission for integrated development of horticulture का। पहले इसका नाम नेशनल बम्बू मिशन था, अब इसका नाम बदल गया है, मिशन तो पहले भी था। तो काइंड ऑफ काफ़ी सारी चीज़ें गवर्नमेंट कर रही है इस स्कीम के अंदर में, जैसे बम्बूज की नर्सरी तैयार करना, फॉरवर्ड इंटीग्रेशन यानी फॉरवर्ड मार्केट से जोड़ना, होलिस्टिक मार्केट तैयार करवाना यानी प्रोवाइड करना फार्मर्स को जो बम्बू की खेती करते हैं, तो ये सब काम किए जा रहे हैं। बस एक बात याद रखना, ये सब मिशन है mission for integrated development of horticulture का। आगे है फेम इंडिया, पीआईबी में है ये। National electric mobility mission plan 2020 की घोषणा सरकार ने पहले की थी। मकसद क्या था? मकसद था इलेक्ट्रिक व्हीकल्स और हाइब्रिड व्हीकल्स, इन दोनों व्हीकल्स को प्रमोट करना, जो व्हीकल्स बिजली से चलते हैं या फिर दोनों डीजल और बिजली दोनों से चलते हैं। तो इस स्कीम का नाम था फेम। फेम की क्या फुल फॉर्म है? Faster adoption and manufacturing of hybrid and electric vehicles. यानी सरकार मैन्युफैक्चरिंग को सपोर्ट करना चाहती है, तो इससे सरकार के दोनों मकसद जो हैं वो सर्व हो जाएंगे। एक तो सरकार जो पोल्यूशन को कम करना चाहती है और इस इंडस्ट्री को भी सरकार आगे बढ़ाना चाहती है ताकि एम्प्लॉयमेंट मिले लोगों को। तो फेम स्कीम याद रखिएगा किसके बारे में है। फेम स्कीम जो है manufacturing of hybrid and electric vehicles को प्रमोट करने के लिए है। आगे जो हमारी सीरीज चल रही थी ministry of agriculture and farmer farmers welfare की स्कीम्स हम डिस्कस कर रहे थे, तो आगे कुछ स्कीम्स कंप्लीट करते हैं। नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट, कल हमने एक फंड के बारे में जाना था जिसका नाम था, यहां पे देखिए, agritech infrastructure fund, ATIF। किस लिए था ये फंड, आप बताइए, रिवाइज कीजिए, किस लिए था ये फंड? ये फंड था नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट के लिए। अब वही डिस्कस कर लेते हैं national agriculture market. National agriculture जो मार्केट है, सभी देश की मंडियों को जोड़ेगा ये। एपीएमसी एक्ट के तहत में जो मंडियां आती हैं उसको जोड़ेगा, किसानों को उनकी फसल का उचित दाम दिलवाने के लिए और मिडिल मैन की जो चैन है उसको खत्म करने के लिए ये नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट का निर्माण किया जा रहा है। और फंड कहां से, कौन सा फंड? यही एग्रीकल्चर टेक इंफ्रास्ट्रक्चर फंड। और कौन, किसके थ्रू इंप्लीमेंट किया जाएगा? कल हमने डिस्कस किया था, याद कीजिए, जो एक स्मॉल फार्मर्स का कंसोलिटेरियम था वो इंप्लीमेंट करेगा इसको। फंड आएगा कहां से, नाम क्या है फंड का? एग्रीटेक इंफ्रास्ट्रक्चर फंड। इंप्लीमेंट कौन करेगा? स्मॉल फार्मर्स कंसोलिटेरियम। इस प्रकार से है ये। तो काइंड ऑफ बाकी सारी चीजें तो सेम है कि सिंगल लाइसेंस हो, जो हम मेंस में डिस्कस करते हैं। नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट में सिंगल लाइसेंस होगा, कंप्यूटराइज्ड जो प्राइस दिखेंगे, किसान बेच सकेंगे अपनी फसल ना सिर्फ अपनी मंडी में बल्कि देश के दूसरे हिस्सों में भी, काफ़ी फायदा होगा किसानों को इससे। और लेबोरेटरीज भी प्रोवाइड की जाएंगे, उचित रख रखाव के लिए टेस्टिंग होगी और ग्रेडिंग भी होगी, तो सब कुछ होगा इस नेशनल ई एग्रीकल्चर मार्केट में। अगली जो स्कीम है वो प्राइस स्टेबलाइजेशन फंड से रिलेटेड है। प्राइस स्टेबलाइजेशन ऑफ फंड 500 करोड़ का जो फंड है वो स्टैब्लिश किया गया था मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के द्वारा में। एम क्या था? प्राइस वोलेटिलिटी को कम करना, एग्रीकल्चर हॉर्टिकल्चर कमोडिटीज की खासकर। पहले क्या था, देखिए आलू और प्याज के दाम जो थे काफ़ी एकदम से वोलेटाइल हो जाते थे, आज भी हो जाते हैं। तो इस वजह से जो लोगों को काफ़ी तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ता था, क्योंकि खाने में बहुत ज़्यादा यूज होते हैं आलू और प्याज। तो इसके लिए सरकार ने 500 करोड़ का ये प्राइस स्टेबलाइजेशन फंड स्टैब्लिश किया था ताकि जो आलू और प्याज हैं उनकी वोलेटिलिटी को रोका जाए। लेकिन बाद में बाकी चीज़ें भी, बाकी बाकी जो कमोडिटीज़ हैं वो भी ऐड कर दी गई थी इस प्राइस स्टेबलाइजेशन फंड के लिए। अब जैसे पल्सीज और बाकी जो कमोडिटीज़ है वो भी आती हैं। पहले ये आता था डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स के अंदर में ये जो प्राइस स्टेबलाइजेशन फंड है, आजकल ये आता है मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के अंदर में। सेंट्रल स्पॉन्सर्ड ये स्कीम है, रेशियो है 75% सेंट्रल गवर्नमेंट खर्च करेगा और 25% जो है वो स्टेट गवर्नमेंट खर्च करेगा। तो अब क्वेश्चंस देख लेते हैं कौन कौन से बनते हैं। आपको ये बताना है कि भारतीय संविधान में कौन सा ऐसा राइट है जो बाकी फंडामेंटल राइट्स की प्रोटेक्शन भी करता है। तो चार ऑप्शंस हैं, आपको आंसर देना है। इसमें जो आ, कौन सा एक्सेप्शन है freedom of speech and expression की अगर बात करें तो हम चार ऑप्शन है आपके पास में। ये तो हमें पता है freedom of speech and expression जो है वो एब्सोल्यूट राइट नहीं है, तो कौन कौन सी एक्सेप्शन है आपको चूज करनी है ऑप्शंस में से। मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया के बारे में आप बताइएगा, क्या ये स्टैचुरी बॉडी है या नॉन स्टैचुरी बॉडी है, और स्टैंडर्ड्स क्या किस चीज़ के लिए है ये medical council of India. ICAO की भी हमने कल डिस्कस किया था, तो उसके बारे में भी आप क्वेश्चंस का आंसर दीजिएगा। और आगे है इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट, आईएमडी किसकी सहायता लेता है वेदर प्रेडिक्शन के लिए, क्या एल नीनो की लेता है या फिर इंडियन ओशन डाइपोल की लेता है। और आईएमडी जो डील करता है क्या सिर्फ ये मेट्रोलॉजिकल से डील करता है या किसी और चीज़ से भी डील करता है। इसके अलावा कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर में आता है इंडिया का जो मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है। रिकैप कर लेते हैं, दो स्कीम्स के बारे में हमने जाना, नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट और उसके बाद में प्राइस स्टेबलाइजेशन फंड के बारे में जाना, द हिंदू में राइट टू प्राइवेसी के बारे में चर्चा की, मानव सुरक्षा कानून के बारे में जाना, और जो याद है आपको हमने डिस्कस किया था कि ओपोजिशन पार्टीज ने कहा कि अगर सरकार ने बिल पेश नहीं किया मॉब लिंचिंग के लिए तो हम प्राइवेट मेंबर्स का जो बिल है वो पेश करेंगे। उसके बाद नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के बारे में जाना, zero hour pack rebellion, national company law appellate tribunal के बारे में भी हमने जाना। पीआईबी पीआईबी में हमने आर्टिकल नंबर 75 डिस्कस किया, traditional knowledge digital library discuss करी, क्वालिटी ऑफ काउंसिल डिस्कस किया, national agro forestry and bamboo mission discuss किया, फेम इंडिया डिस्कस किया हमने। तो आज के डिस्कशन में बस इतना ही। Thank you, thank you very much for discussion.